सभी पशुपालक भाइयों को राम राम, नमस्कार। मैं harvinder Sri Ganganagar Rajasthan से आपके अपने YouTube channel harvinder Revolutionary farm पे मैं आपका स्वागत करता हूं। अगर कोई भाई अपने इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार है तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और पास ही घंटी वाले बटन को ज़रूर से प्रेस करें ताकि एक आने वाले अच्छे गोधन का वीडियो आप तक आ सके और एक आप अच्छे से अच्छे गोधन का चुनाव कर सकें। तो ये गायें की हम पूरी डिटेल देंगे वीडियो में, अंत तक बने रहें और अपने दोस्त मित्रों में शेयर करें ताकि वो भी अपने अच्छे घर में अच्छा गोधन रख सकें। तो हमारे पास एनी टाइम और भी गायें रहती है जैसे Rathi, sahiwal, tharparkar. तो यह भी सुबह की वीडियो है, आपको टाइम भी दिखा देते हैं, डेट भी दिखा देते हैं। ये अभी ताज़ा ही डिलीवरी की है गाय ने, देख सकते हो टाइम अभी सात बजने के करीबन है। इसने अभी पंद्रह बीस मिनट पहले बछड़े को जन्म दिया है। तारीख सोलह तारीख है, नवंबर है और बुधवार का दिन है, देख सकते हो टाइम। और इस गाय ने अभी <coughs> बछड़े को जन्म दिया। अच्छी शो क्वालिटी गाय है, बड़ा हम्प है गाय में और एवरेज साइज की नाभि है, अच्छी लंबी चौड़ी पूंछ है, छोटे सींग है सीधे और उभरा हुआ माथा, चौड़ा माथा, लंबे चौड़े कान, भारी गल कंबल है गाय में, देख सकते हो। और अडर की क्वालिटी, थनों में स्पेस देखे बहुत ही खूबसूरत है गाय में। आपको दिखा देते हैं अडर की क्वालिटी पीछे से भी। अभी ताज़ा ही डिलीवरी हुई है गाय की। अच्छी शो क्वालिटी की शुद्धता में गाय है, गाय सेल के लिए अवेलेबल करवा रहे हैं। पीछे बछड़ा है इस गाय के। सेकंड बार में इसने बछड़े को जन्म दिया है। मिल्क कैपेसिटी पंद्रह से सोलह लीटर प्लस की रहने वाली है गाय की। पिछली बार इस गाय ने तेरह से चौदह लीटर दूध दिया था और अब की बार है उम्मीद कि सोलह से प्लस देगी, क्योंकि इस गाय की बहुत ही अच्छे से परवरिश की गई है। तो किसान ने बोला कि अब की बार इससे प्लस दूध देगी। तो ये अगर कोई भाई गाय लेना चाहे तो स्क्रीन पे नंबर दिए जा रहे हैं, उन पर कांटेक्ट कर सकता है और दो से तीन समय गाय की मिल्किंग भी चेक करके ले जा सकता है। अगर कोई प्रेग्नेंट गाय लेता है तो हमसे हम प्रेगनेंसी चेक करवा के देते हैं। ब्याई हुई लो तो तीन से चार समय आप वीडियो कॉल पे दूध निकाल के ही देखें दोस्तों। तो यह गाय की कीमत अभी पचपन हज़ार रुपये डिमांड की गई है। बहुत ही अच्छी शो क्वालिटी की और प्राइस नेगोशिएबल है, इसमें थोड़ा बहुत मान सम्मान हो जाएगा। और आपको और भी गायें दिखाते हैं जिसमें कि एक साहिवाल है, फिर एक ये हरियाणा में आ गई, पीछे बछड़ा है इसके tharparkar. मिल्क कैपेसिटी चौदह से पंद्रह लीटर है गाय की, अच्छी लंबी चौड़ी पूंछ है। इस गाय के लिए कीमत बयालीस हज़ार रुपये डिमांड की गई है। <coughs> फिर एक ये थारपारकर आ गई, पीछे इसके बछड़ी है और बड़ा हम्प है गाय में, अच्छी एवरेज साइज की नाभि, पंद्रह सोलह लीटर मिल्क कैपेसिटी। और इस गाय के लिए कीमत पैंतालीस हज़ार रुपये डिमांड की गई है। कि ये साहिवाल में आ गई, इस गाय की कीमत बाईस हज़ार रुपये डिमांड की गई है। और एक ये श्यामा थारपारकर आ गई, पीछे बछड़ा है थारपारकर में, देख सकते हो आप, बैठा हुआ है अभी माँ के सामने। ठंड का मौसम है तो इस गाय के लिए कीमत भी बाईस हज़ार रुपये है। और एक ये साहिवाल आ गई बछड़ी वाली, इस गाय की कीमत ओनली पैंतीस हज़ार रुपये रखी गई है। मिल्क कैपेसिटी तेरह से चौदह लीटर है गाय की। हमारे पास एनी टाइम ब्याई और प्रेग्नेंट सभी गाय सेल के लिए अवेलेबल रहती है। अभी अपने पास प्रेग्नेंट गाय भी है, वो भी आपको दिखाते हैं। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे फुल ठंड का मौसम है और धुंध आने लग गई है। तो अभी पशु बाहर भी नहीं निकाले हैं, तो आपको और भी दिखाते हैं पशु। एक ये हाइफर है जो कि बड़ा आम पे और नाभि का शेप बहुत ही अच्छा। अभी ये बछड़ी अठारह महीने की है, इसकी पूरी उम्र नहीं है, बहुत ही अच्छा ग्रोथ कर रही है, क्वालिटी शुद्धता में बहुत ही अच्छी, लंबी चौड़ी पूंछ, गुच्छेदार, पैरों में रिंग है ब्लैक कलर के। पास से दिखाता हूँ, ये देखो रिंग है पैरों में ब्लैक।
बहुत करती है।
और यहाँ पे भारी गल कंबल, छोटे सींग, फ्लैट माथा, लंबा चौड़े कान और अच्छी कदकाठी की है गाय। ये tharparkar है, सेकंड बार की है ये गाय। अभी ब्याने में इसको एक हफ्ते से ऊपर है और अच्छा ये अडर में ग्रोथ करेगी गाय। एवरेज साइज की पूंछ है, चौड़ी लंबी गुच्छेदार पूंछ है, बड़ा हम्प है, पतला गल कंबल। ये मीणी गाय है, इसके सींग हिलते हैं दोस्तों, देख सकते हो मीणी गाय ये है। शुभ होती है गाय, कहते हैं कि गाय शुभ होती है। यह है मक्खी चीनी गाय, सेल के लिए अवेलेबल, बड़ा हम्प, यू शेप में नाभि, भारी गल कंबल, करवली सींग, फ्लैट माथा, अच्छी गुच्छेदार पूंछ। अभी ये गायें पंद्रह से बीस दिन ले जाएगी ब्याने में। अभी आपको सलवटे दिखाते हैं। ये देखो अभी उतारना किया है इसने, थन भर रही है गाय, तो अभी ले जाएगी पंद्रह से बीस दिन। यह हाइफर है जो कि हमारे घर पे रखी हुई है, सेल के लिए नहीं है। और एक ये बछड़ी है जो कि सेल के लिए है, और एक ये गाय सेल के लिए अवेलेबल करवाई जा रही है। ये हरियाणा और tharparkar में है, बड़ा हम्प है गाय में, पतला गलकंबल। और अभी ब्याने में इसको पच्चीस दिन है, अच्छी गुच्छेदार पूंछ, छोटे करवली हुए सींग, फ्लैट माथा। और एक ही है ब्लैक गदरी जो कि बहुत ही कम कलर मिलता है, कलर में गाय हैं जो, भारी गल कंबल, बिना सींगों में है, फ्लैट माथा, लंबे चौड़े कान। इसको भी अभी एक महीना ब्याने में ड्यू है। अगर कोई लंबा सफ़र कराता है, कोई भाई होते हैं जैसे कि महाराष्ट्र के, तमिलनाडु के, तो उनके लिए ऐसी गाय बेस्ट होती है। तो उनसे निवेदन है कि प्रेग्नेंट गाय खरीदो, क्योंकि ब्याई हुई गाय के दोस्तों दिक्कत आती है, वहाँ पे जाके दूध नहीं देती तो उसका वो अलग से होता है। तो इसलिए प्रेग्नेंट गाय लेते हो तो आपके पास जाके ब्याती है तो आपका व्यवहार पहचान लेती है, तो आपके हिसाब से वो उधर डिलीवरी देती है, तो आपको दूध में और कोई दिक्कत नहीं आती है दोस्तों। तो आपको वीडियो कैसी लगी? वीडियो अगर अच्छी लगी तो अपने दोस्त मित्रों में शेयर करें और अपने चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो धन्यवाद दोस्तों, तो मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों। जब तक के लिए जय गौ माता, जय गोपाल, जय हिंद, जय भारत।